हर हर महादेव, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आप सभी को जय श्री महाकाल। इस वीडियो में आपको बताएंगे चुड़ैल साधना पर जानकारी। चुड़ैल साधना का मंत्र भी बताएंगे और चुड़ैल साधना को करने से क्या होता है वो भी बताएंगे। आप इस वीडियो में पूरे बने रहिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। चुड़ैल साधना, चुड़ैल साधना अच्छी भी होती है और बुरी भी होती है। अब उसका प्रयोग कैसे करना है वो साधक पर निर्भर करता है, क्योंकि नाम से ही चुड़ैल है। चुड़ैल किसे कहते हैं आप समझ गए होंगे, या आप साधना से संबंधित या तंत्र से संबंधित कुछ जानते हैं तो चुड़ैल के बारे में जानते होंगे। मैं यहाँ पे ज़्यादा आपको चुड़ैल के बारे में नहीं बताऊंगा, मैं केवल चुड़ैल साधना से संबंधित आपको बताऊंगा। चुड़ैल दोनों तरीके से कार्य करती है, अच्छे भी करती है, बुरे भी करती है। बस उसको करना होता है सिद्ध, और सिद्ध करने के बाद में वो कार्य करती है। Chudail siddhi के लिए अपने को प्रयोग करना पड़ता है, उसका आह्वान करना पड़ता है। उसके लिए कुछ सामग्रियां होती हैं वो लानी पड़ती हैं। सामग्रियों में सामान्य पूजा पाठ के कार्य होते हैं, इसके साथ में तामसिक भोग वगैरह देना पड़ता है, शराब भी देना पड़ता है, मीट वगैरह भी देना पड़ता है। तो वो शक्तियाँ होती है जल्दी आकर्षित हो जाती हैं। और बहुत सारी चुड़ैलें ऐसी होती हैं जो बिना तामसिक क्रियाओं के केवल मीठा भोग देने से भी आ जाती है। उसके लिए आपको कहाँ जाना पड़ता है, या तो आप शमशान में जाके कर सकते हैं, या आप किसी बम्बू का पेड़ होता है, बम्बू होता है, बांस होता है ना, बांस का पेड़, वहाँ पे जाके करते हैं तो भी सिद्ध हो जाती है। या आप किसी एकांत खंडर में जाके बुलाते तो भी आ जाती हैं। या किसी बेर वगैरह की पेड़ होता है आसपास में, कोई बड़ा पुराना वाला जो बहुत पुराना हो, ऐसे नहीं कि आप छोटा मोटा कहीं से पौधा देख के वहाँ बैठ जाएं। बहुत पुराना बेड़ का बेर का होता है ना, बेर होते हैं खाने के, उसका पौधा है, वहाँ जाके करेंगे तो भी सिद्ध हो जाता है। इसके अलावा ये चुड़ैल वगैरह, यक्षिणियाँ वगैरह, पीपल वगैरह पे भी इनका वास होता है। और गांव के आसपास कोई कच्ची बस्तियां वगैरह होती हैं तो ऐसी जगहों में भी ये ज़्यादातर घूमती रहती हैं।
और अगर आप इसको घर पे साधना करना चाहते हैं तो घर के किसी एकांत जगह में, एकांत जहाँ पे घर के लोग आसपास में ना भटके, क्योंकि ये शक्तियाँ अलग तरीके की होती हैं। इससे आपको और आपके परिवार को भी समस्या हो सकती है। आप उसको कर सकते हैं, घर पर साधना कर सकते हैं, लेकिन सुरक्षा के साथ में इनको करना पड़ता है। ये साधना करने से पहले आपको कोई बड़ी शक्ति की साधना करनी होगी, या आपके पास में पहले से कोई आपका गुरु मंत्र वगैरह सिद्ध है, या आपके पास में बहुत ऐसा कोई गुरु मंत्र वगैरह है जो ज़्यादातर जपा हुआ, अगर आपको लगे कि आपका पास में वो सिद्ध नहीं है लेकिन उसका अनुभव है आपको, आपने महीने डेढ़ महीने उसका जप किया हुआ है, तो फिर आप ये साधना कर सकते हैं। यस, फिर आपका उसमें कोई भी अहित नहीं होगा। इस प्रकार से ये साधना करने से आपको फ़ायदे भी बहुत होते हैं और नुकसान भी होते हैं। फ़ायदे की बात यह है कि चुड़ैल एक ऐसी शक्ति है जो आपको कुछ ला के भी देती है। आप चाहे कोई भी उससे सामान मंगवाते तो वो भी ला के दे सकती है। किसी का मोहन करना है, यानी किसी की नज़रों में वंशीकरण किसी का करना है तो किसी को भी पल झपकते ही उसको अपने वश में कर सकती है। जैसी आपके अंदर जैसी भावना चल रही है वैसे वैसे वो अगला इंसान बोलता है। यानी आप जैसे चाहते हैं कि ऐसे बोल, अगला शब्द ऐसे मन ही मन सोचते वैसे वैसे वो अगला शब्द इंसान है वो बोलता रहता है। फिर लोगों को लगता है कि ये मतलब इनके पक्ष में कैसे बोलता है, ये क्या, इसके तो लड़ाई झगड़े थे फिर भी ये इसके पक्ष में बोलता है। तो ये एक आ, मतलब मेडिटेशन जैसा इस पावर होता है चुड़ैल साधना से। चुड़ैल है, चुड़ैल डायन वगैरह होती है तो एक ऐसे अलग तरीके का ये पावर रखती है जो इंसान को सामने वाले को, सामने वाला चाहे कैसा भी अगर कोई आता है इंसान, मान लीजिए किसी का लड़ाई झगड़ा और क्रोधित होकर आता है और उसके सामने वाले के तुरंत आंखों में अचानक से ऐसा परिवर्तन उसके बॉडी में कर देती है ये कि वो अपने पक्ष में फिर बोलना शुरू हो जाता है। आया तो था शायद अपने विपक्ष के लिए, अपने कुछ बुरा करने के लिए, लेकिन आते ही वो अपने पक्ष में कुछ करना शुरू कर देता है। तो ऐसे इनके पावर होते हैं, बहुत अच्छे तरीके से कार्य करती है। कुछ सामान वगैरह लाना है रात्रिकालीन में, दिन में कहीं से भी आपको गुपचुप में कुछ भी ला के दे देती है। किसी के वहाँ कोई पुरान खबर करनी है कि भी वहाँ पे क्या है कैसा है, तो उनके बारे में भी पूरी खबर रख देती है। ये ये कार्य काफ़ी करती है। अगर आपके पूर्ण रूप से ये वश में हो जाती है, आपके ऊपर अगर खुश है तो फिर आप किसी को कहेंगे कि भाई किसी को मारना है तो उसको मारने के लिए भी ये कुछ भी कदम उठा सकती है। लेकिन इसको सिद्ध करना पड़ता है। इसको सिद्ध करने के लिए यही होता है कि आप इसको सिद्ध करें।
आप सामान्य सामग्री के साथ में भी कर सकते हैं और तामसिक प्रयोग के साथ में भी इसको सिद्ध कर सकते हैं। इसके कुछ मंत्र तो होते हैं, लेकिन उसमें से मैं आपको एक सामान्य सा मंत्र बता देता हूँ। जो मंत्र करने से ये शक्ति है, इसका आगमन होता है और ये आगमन होने के बाद में इनकी अगर आपको परसाई ना दिखेगी तो आपको थोड़ा बहुत हल्का सा उधर से निकलता, उधर से निकलता, पास से निकलता, आपको कोई टचिंग करता ऐसा महसूस ज़रूर होगा, या फिर आपको डायरेक्टली आवाज़ आनी शुरू हो जाती है और आवाज़ के माध्यम से ये आपसे वार्तालाप करेगी। उसकी आवाज़ें भी ऐसी होती है कि ज़रूरी नहीं दूसरों को सुनाई दे, केवल आपको ही सुनाई देगी। लेकिन इनका ये होता है कि इनको सिद्ध करने के बाद में, इनको पसंदबद्ध करने के बाद में ही ये कार्य करेगी, नहीं तो आपको भ्रम में पड़ दे आ, पड़ती है कि भ्रम फैलाती है ये। जैसे ही आपको भ्रम में ऐसे उलझाएगी कि आप क्या कर रहे हैं और कुछ और हाथ में आ रहा है, आप क्या सोच रहे हैं और कर रहे कुछ और है, ऐसे ये भ्रम बहुत ज़्यादा फैलाती है। जैसे दूसरे लोगों के साथ में करती है वैसे साधक के साथ में भी ये कर सकती है। इसलिए इसमें यही होता है कि शक्ति होती है तो अपने पास में कोई गुरु शक्ति या कोई भी इष्ट शक्ति, कोई शिव शक्ति वगैरह बहुत अच्छा पावर होना चाहिए। आप शायद इस्लामिक तंत्र से तो वो भी अपने हिसाब से उनकी स्टडी मटेरियल जो होता है वो साधना का पूर्ण रूप से करके ही ये साधना करें, नहीं तो ये होता है कि ये भ्रम भ्रम में इंसान को पागल भी कर देती है, इंसान को इतना भ्रम में फैला देती है। नॉर्मली इंसान होता है जो बिना साधक इसको डायरेक्टली करता है तो इंसान को पागल बना देगी, करेगी अगर जो करेगा कुछ और होगा कुछ और, करने कुछ और जा रहा है हो रहा कुछ और है, फिर ऐसे भ्रम में डाल के उसको पागल कर देती है। फिर उस इंसान को लगता है यार मैंने ऐसे किया था, ये ऐसे कैसे हो गया। फिर दूसरा कोई भी करेगा तो वो ऐसे किया था, ऐसे कैसे हो गया, ऐसे करके वो इंसान पागल की स्थिति में हो जाता है, मतलब उसके कंट्रोल में कुछ भी नहीं रहता है। इसलिए कोई भी बड़ी शक्ति की साधना होना अति आवश्यक है, ताकि इसका प्रभाव इतना नहीं रहेगा, जितना आप करेंगे उतना ही रहेगा। मंत्र इसका सुन लीजिएगा। सामान्य सा मंत्र है, इसका मंत्र जप करने से इसका आगमन होता है। ये आजमाया हुआ है, आप ज़रूर अगर साधक है या आपके पास कोई शक्ति है तो ही करे, वरना हमारी कोई जिम्मेदारी इसमें नहीं है, हम जिम्मेवार इसके नहीं रहेंगे, क्योंकि शक्तियाँ होती हैं, इनका कोई भी शेड्यूल नहीं होता है, कब आती है कब जाती है। ये है बड़ा साधक होता है तो वो रोक सकता है इसको, कैसे टोकना है कैसे रोकना है, उसी हिसाब से इसको साधना को करता है। तो हम आपको केवल ज्ञान के बारे में इसका बता रहे थे और ज्ञान के माध्यम से ही आपको इसका मंत्र बता रहे हैं, सुन लीजिएगा। करीम करीम सत्य सुडेल करीम करीम फट स्वाहा।
अगर आप हवन करते हैं तो स्वार लगाते, नहीं तो स्वार लगाने की कोई ज़रूरत नहीं। हवन में इसमें ये होता है कि आप कोई भी शराब वगैरह किसी हवन सामग्री में मिला के उस पर डालते हैं अग्नि पर तो स्वार लगा सकते हैं, नहीं तो आप करीम करीम सत्य सुड़ेल करीम करीम फट इतना करेंगे तो वो उसका आगमन हो जाता है। कुछ ही समय में हो जाता है इसका आगमन। वैसे आप ऐसी जगहों में करते हैं तो वो मुश्किल से बीस तीस मिनट का समय लगता है और इनका आगमन हो जाता है। आप कहीं भी आजमा के ज़रूर देखिएगा, इसको आजमा के देखेंगे तो भी आपको प्रभाव इसका दिख जाएगा। लेकिन यही रहेगा कि आपके पास सुरक्षा होना ज़रूरी है, नहीं तो आपको भ्रम में उलझ जाएगी। हो सकता है सिद्ध नहीं होगी, लेकिन आप एक दिन कर दिया आपने केवल आजमाने के लिए, तो वो आपको कुछ दिनों बाद में आपको कहीं भ्रम में ऐसी जगह डाल देगी कि कहीं से आप निकल रहे हैं तो वहाँ पे कहीं किसी औरत का रूप लेके आपको भ्रम में डालेगी, या कोई संबंधी का रूप लेके भी भ्रम में डाल सकती है, कुछ भी कर सकती है। ये शक्तियाँ एक अलग तरीके की होती है, पल झपकते ही अपना रूप परिवर्तन भी करती हैं, अपनी शक्तियाँ होती हैं इनके पास में। और कोई तंत्र से जुड़ी हुई कोई औरतें मरती हैं तो वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होती हैं और वो आती भी चलती है। अगर कोई तांत्रिक औरतें वगैरह मरती हैं और उनकी इच्छाएं होती है, तांत्रिक इंसान कोई भी मरता है तो उनकी काफ़ी सारी इच्छाएं होती हैं, तो वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है। और कोई भी साधक उसको आसपास में मंत्रों का जप करता है तो वो खींचे चले आते हैं, क्योंकि उनकी तो इच्छाएं होती हैं और वो अधूरी इच्छाओं वाले जल्दी आते हैं। इसलिए आप बड़े सोच समझ कर, विचार कर, आराम से सब देखने के बाद में ही ऐसी साधनाएं करें। ये चुड़ैल साधना है, कोई छोटी मोटी साधना नहीं है, बहुत बड़ी साधना होती है। वैसे इस पर काफ़ी कुछ कार्य भी होते हैं इन चुड़ैलों के ज़रिए जो करने वाले करते हैं। इसलिए आप एक मन में ऐसी कोई भी आप नॉर्मली समझ के साधना को ना करें, क्योंकि इनके प्रभाव फिर बुरे भी हो सकते हैं, आपके पास में इसका कंट्रोल नहीं है तो इसलिए आप सोच समझ के करें। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक और शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आप सभी को हर हर महादेव। लोग सेवेंटी फाइव परसेंट लोग हैं जो आ, मतलब बिना सब्सक्राइबर हैं, तो आपसे निवेदन है अगर आप धर्म को मानते हैं, शिव को मानते हैं, महादेव को मानते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वरना आपकी इच्छा है। हर हर महादेव।